जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए, अब मैं Shivam sir आपके सामने आज कौन सा वीडियो लेके आया हूं, तो देखिए मैंने एक सीरीज शुरू की है कि ukpsc je की तैयारी कैसे शुरू करें, और इस सीरीज में पांच वीडियोस हैं जो आने वाले समय में आपको मिलेंगे। ठीक है, अगर आप इन पांचों वीडियोस को देखते हैं तो श्योरली आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ठीक है, आज का जो वीडियो है वो हम किस बारे में बात करेंगे, देखो आने वाले समय में हम मैं कौन-कौन से टॉपिक्स में लेने वाला हूँ वीडियो, कि आपको टेस्ट सीरीज कौन सी और कैसे लगानी है, ठीक है, कौन सी बुक से आप पढ़ सकते हैं, और फिर आपको कैसे जो जिन बच्चों का कोर्स पूरा हो चुका है वो किस तरीके से तैयारी करें, और जो बच्चे फ्रेशर्स हैं उनके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, फ्रेशर्स बच्चे कैसे तैयारी करें, जिन्होंने अभी शुरू करना है, ठीक है, वो कैसे तैयारी करें, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो ये सीरीज का पहला वीडियो है, इसके अलावा भी और वीडियोस भी आएंगे तो आप उनको अच्छे से दिखेगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, जो बच्चे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, चार तारीख से आपका बैच शुरू हो जाएगा सितंबर से, आप जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस दोनों चल रही हैं, ठीक है, दोनों मोड पे चल रही हैं। क्लासेस की टाइमिंग भी एक बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक है, ठीक है, इतना टाइम आपको देना ही पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि तीन महीने में आपका syllabus पूरा हो, और इतना ही टाइम अगर आप घर पे भी दे दोगे तो अच्छा हो जाएगा। ठीक है, इस बार हमने क्या किया है, हम नहीं चाहते कि बच्चे के ऊपर कोई भी बर्डन हम घर के लिए दें, इसलिए टेस्ट भी हमने क्लासरूम में ही ऑर्गेनाइज कराने हैं। ठीक है, यानी कि आपके अब जो टेस्ट होंगे वो क्लासरूम में ही होंगे। ठीक है, आपको मतलब घर के लिए, पिछले बार हम घर के लिए आपको टेस्ट देते थे, लेकिन अब ही हम क्लासरूम में ही टेस्ट करेंगे। आप यहीं पर टेस्ट दोगे, यहीं पर उसका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा। ठीक है, डेली हम टेस्ट कराएंगे, तो इससे एक रिदम बना रहेगा। ठीक है, इससे रिदम बना रहेगा, और उन्हीं क्वेश्चंस को अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको एग्जाम में मतलब हंड्रेड परसेंट गारंटी कि आपको एग्जाम में सफलता मिले, अगर आप उन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लेते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करें। तो आज आपको पता होगा कि लोक सेवा आयोग का कैलेंडर तो रिलीज हो चुका है। अब कैलेंडर रिलीज हो चुका है तो वहां पर एग्जाम डेट भी फिक्स हो चुकी है, तेईस, चौबीस, छब्बीस, सत्ताईस। जिन बच्चों को पता नहीं है तो देखिए आपके पास चार एग्जाम होते हैं। मैं सिर्फ सिविल की बात करूं, अगर जैसे एग्जांपल के लिए सिविल इंजीनियरिंग का लेते हैं, क्योंकि शुरुआत में शुरू के दो दिनों में उन्हीं लोगों के पेपर होते हैं। ठीक है, तो सिविल का जो पेपर है वो तेईस और चौबीस तारीख को होगा। तेईस तारीख को, तेईस दिसंबर को आपका नौ बजे से लेके आपका ग्यारह बजे तक, यानी कि इस दो घंटे, दो घंटे में आपका हिंदी या इंग्लिश में से कोई एक पेपर चलेगा। ठीक है, ज़्यादातर केसेस में हिंदी पहले होता है, और फिर तीन घंटे का ब्रेक होगा बीच में, और दो पीएम से लेके चार पीएम तक आपका इंग्लिश का पेपर चलेगा। ठीक है, मैं आपको टाइमिंग भी बताता हूं ताकि आपको पता रहे कि किस तरीके से एग्जाम होते हैं। एक दिन में दो एग्जाम होते हैं। ठीक है, तो नौ से ग्यारह हिंदी का होगा, तीन घंटे का ब्रेक होगा बीच में, उसमें आप खाना पीना खा के रिवीजन कर सकते हो। ठीक है, शॉर्ट नोट्स बना के इंग्लिश की क्लास की तैयारी कर सकते हो, टेस्ट की तैयारी कर सकते हो। ठीक है, चलिए तेईस तारीख को आपका हिंदी इंग्लिश निपटेगा, तो फिर 24 तारीख को, 24 दिसंबर को आपका जो एग्जाम होगा वो होगा सिविल पेपर वन और सिविल पेपर टू, ठीक है। सिविल पेपर वन और सिविल पेपर टू होगा। सिविल पेपर वन में क्वेश्चंस कितने आते हैं, कितने मार्क्स का होता है, इसके बारे में बात में डिस्कस करते हैं। अभी मैं आपको टाइमिंग बता देता हूं। टाइमिंग रहेगी 9 बजे से लेके 12 बजे तक, ठीक है। 9 बजे से लेके दोपहर 12 बजे तक, क्लियर। फिर दो घंटे का बीच में गैप मिलेगा और 2 बजे से लेके 5 बजे तक आपका सेकंड पेपर होगा, ठीक है। तो ये रहेंगी आपकी टाइमिंग। हिंदी और इंग्लिश का 9 से 11 और 2 से 4, ठीक है, और आपका सिविल इंजीनियरिंग का 9 से 12 और 2 से 5, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पैटर्न मैं आपको बता देता हूं पैटर्न क्या है। तो जैसे कि आप सबको पता होगा कि पहले आपका 1020 का पैटर्न था, लेकिन 100 नंबर का जो इंटरव्यू वाला पोर्शन था अब वो हट चुका है, ठीक है। अब जब इंटरव्यू हट चुके हैं तो क्या करें, तो जाहिर सी बात है आपका अब ये जो एग्जाम है 100 नंबर पीछे, 100 नंबर कम कर दीजिए तो कितना हो गया, 920 हो गया, ठीक है। तो देखिए सिविल, देखो पहले तो हिंदी की बात करते हैं, पहला पेपर तो उसी का होता है। हिंदी में 100 क्वेश्चन आते हैं और एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, तो यहां से आपके 100 मार्क्स का पेपर बनता है, ठीक है। फिर आता है इंग्लिश, इंग्लिश में भी सेम ही है, 100 क्वेश्चन आते हैं और 100 मार्क्स का पेपर यहां से भी आपका बनता है, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है सिविल में ऐसा नहीं है, ठीक है। सिविल इंजीनियरिंग का अगर आप पेपर देते हो, चाहे आप पेपर वन दो चाहे आप पेपर टू दो, ठीक है, दोनों में आपके 180 क्वेश्चन आते हैं। 180 क्वेश्चन इसमें आएंगे तो 180 क्वेश्चन इसमें आएंगे, ठीक है। और इन दोनों पेपर की जो मार्क्स होते हैं आप हैरान हो जाएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, ठीक है, यानी कि 360 मार्क्स का पहला पेपर होगा और 360 मार्क्स का दूसरा पेपर होगा, ठीक है। टोटल आप करोगे तो 720 मार्क्स का सिर्फ टेक्निकल ही है, ठीक है, और 200 उसमें और जोड़ दो तो 920 मार्क्स हो जाते हैं। कोई इंटरव्यू नहीं है, इंटरव्यू हट चुका है, नो इंटरव्यू, ठीक है। पहले 100 नंबर का इंटरव्यू भी होता था लेकिन वो हट गया था, क्लियर। चलिए, तो ये है आपका पैटर्न और टाइमिंग, ये सब मैंने आपको बता दी, ठीक है। आगे बढ़ें, अब syllabus की बात करते हैं। तो syllabus से आपको क्या ध्यान में रखना है कि पेपर टू, पहले पेपर टू का बता देता हूं। पेपर टू में आप, पेपर टू में जो दो सब्जेक्ट होते हैं वही सबसे बड़े मेजर सब्जेक्ट हैं, उनको तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा सिविल का जो पेपर टू है, पेपर टू, ठीक है, वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें आता है इरिगेशन इंजीनियरिंग और उसमें आता है फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है। अच्छा, इसके साथ आप चाहो तो हाइड्रोलॉजी भी जोड़ सकते हो, हाइड्रोलॉजी, और यहाँ पर आप जोड़ सकते हो fluid mechanics and hydraulic machine. Fluid mechanics यानी कि द्रव यांत्रिकी, तो fluid mechanics and hydraulic machine, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वैसे हाइड्रोलॉजी और हाइड्रोलिक मशीन का जो वेटेज है सेकंड पेपर में वो 10-15% ही है, ठीक है। तो मेजर जो सब्जेक्ट आपके पूरे इंजीनियरिंग में ukpsc के हिसाब से देखे जाएंगे वो इरिगेशन इंजीनियरिंग और फ्लूइड मैकेनिक्स ही है। इरिगेशन से आपका लगभग 100 क्वेश्चन आ जाते हैं, तो लगभग 200 मार्क्स का तो आपका इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी ले चलेगा, ठीक है। 360 मार्क्स का पेपर है, 200 मार्क्स का तो आपका इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी उठा लेगा, और फ्लूइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक मशीन बाकी जो एक सौ, डेढ़ सौ, एक सौ साठ मार्क्स का उठा लेंगे, ठीक है। प्रॉपर आपको हर एक चैप्टर का जानना होगा कि हर एक सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आते हैं, तो आप जरूर वीडियो में कमेंट कर देना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो उसी का दे दूंगा फिर, ठीक है। ये तो मेजर सब्जेक्ट है जो, जो पेपर 2 में आने हैं। अगर हम पेपर 1 की बात करें तो बाकी जो सब्जेक्ट बच गए वो पेपर 1 में आएंगे आपके, ठीक है। जैसे SOM, strength of material, steel, RCC, BMC, आपका cost and estimation, construction management यानी कि सीपीएम एंड पर्ट, ठीक है, water supply and surveying, water supply and sanitation को आप एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग भी बोलते हो, ठीक है, surveying, soil mechanics, foundation engineering, ये सॉइल मैकेनिक्स का एक तरीके से पार्ट हो गया, ठीक है, और बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन, ये सारे सब्जेक्ट जितने बच गए वो सब आपके सिविल पेपर 1 में आते हैं। सिविल पेपर 2 में कौन से हैं? इरिगेशन और फ्लूइड मैकेनिक्स, और बाकी सब सिविल पेपर 2 में है। लेकिन एक सब्जेक्ट है जो syllabus में है ही नहीं, जो कोर सब्जेक्ट है, जो लगभग हर सिविल इंजीनियरिंग के एग्जाम में आता है, लेकिन ukpsc के एग्जाम में वो सब्जेक्ट गायब है, ठीक है। ध्यान रखना, आपका एक सब्जेक्ट जो है वो है आपका highway and railway, transportation engineering जिसे आप बोलते हो, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग आपके syllabus में नहीं है। तो काफ़ी बच्चे बिना syllabus देखे सीधा तैयारी शुरू कर देंगे। जो नए बच्चे हैं, पुराने बच्चों को तो ये सब पता है, नए बच्चों को नहीं पता तो उन्हें पता होना चाहिए कि आपकी जो syllabus है उसमें आपका हाईवे एंड रेलवे नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो आप छोड़ेंगे तो भी काम चल सकता है। वह है बिल्डिंग मटेरियल, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन और कॉस्ट एंड एस्टिमेशन। ये सब्जेक्ट थ्योरेटिकल हैं, लंबा समय लेते हैं और थ्योरी है, है तो इजी, लेकिन एग्जाम में इनका जो वेटेज है वो बहुत कम है। अगर वेटेज कम है तो आप इनको सबसे लास्ट के लिए छोड़िएगा, ठीक है। चलिए आया समझ में। और हाल ही में पिछले बार जो पेपर हुआ था, ठीक है, उसमें सीपीएम पार्ट, क्योंकि ये जो डिप्लोमा में जितना सीपीएम पार्ट पढ़ाया जाता है वो जिसे आप कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट बोलते हो, वो सफिशिएंट नहीं है इस एग्जाम के लिए, ठीक है। आपको अगर सीपीएम पार्ट पढ़ना है तो भाई बीटेक में जो किताबें यूज होती हैं उन्हीं से पढ़ना पड़ेगा सीपीएम पार्ट। क्लियर? इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तब तो आप सिर्फ भगवान के भरोसे हैं या फिर मेरे भरोसे हैं, क्योंकि हिंदी में पूरा कंटेंट आपको सीपीएम पार्ट का मैं ही दे सकता हूं, ठीक है। हिंदी में मैं पूरा कन्वर्जन कर रहा हूं सीपीएम पार्ट का, बीटेक वाली बुक को पूरा हिंदी में बना रहा हूं, ठीक है। और कुछ समय में वो बनकर तैयार भी हो जाएगी और उसके वीडियोस मैं यूट्यूब में डालना शुरू भी कर दूंगा, ठीक है। तो वहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि डिप्लोमा हिंदी मीडियम वालों के लिए सीपीएम पर थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि उसकी कोई बुक ही नहीं है मार्केट में, ऑथेंटिक बुक नहीं है जो आपको सारा कंटेंट हिंदी में दे सके जितना होना चाहिए, ठीक है। आपके कॉलेज की बुक जरूर होती है हिंदी मीडियम में, मगर उसमें वो चीज़ें हैं ही नहीं, उसमें वो फॉर्मूले नहीं है, उसमें वो टॉपिक नहीं है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये सब्जेक्ट में सिर्फ ऐसे ज़्यादा वेटेज नहीं था, आठ क्वेश्चन आए थे, आठ क्वेश्चन मतलब सोलह मार्क्स आए थे, लेकिन किसी ने सोचा नहीं था कि सीपीएम पढ़ के क्वेश्चन जेई के एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। इसलिए पिछली बार बच्चों को सरप्राइजिंग थोड़ा सा लगा होगा, ठीक है। जिन्होंने बीटेक नहीं किया था उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबिंग सब्सक्राइबिंग हो गया, ठीक है। सब्सक्राइबिंग से ध्यान में आया कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। जो मेरा नया चैनल है Shivam sir civil classes, उसे भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। हाँ, तो सरप्राइजिंग हो गया था आपका सोलह मार्क्स का, ठीक है, बच्चों के लिए। और वैसे भी इतना कम टाइम था कि वो टॉपिक चल भी नहीं पाए थे, ठीक है। खैर अभी तो हम उसके लिए तैयार हैं, क्योंकि पिछली बार था कि सीपीएम पर और बाकी सारा कोर्स इतना सारा बड़ा syllabus है, तीन महीने में कंप्लीट कराना होता है, ठीक है। और सीपीएम पर से पिछले बार कुछ आया नहीं था, तो इस बार तो आपको पता है कि भाई सोलह मार्क्स का आना है, तो इसके लिए आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। क्लियर? सोलह मार्क्स का तो देखो उससे भी नहीं आया। बीएमसी कॉस्ट एंड एस्टिमेशन जो हम रेगुलरली जिस हर एग्जाम में पच्चीस परसेंट वेटेज लेके चलता है बीएमसी, इधर कुछ नहीं है, ठीक है, थोड़ा तो होगा लेकिन ज़्यादा नहीं है। क्लियर? चलिए अब हमारे जो न्यू बैचेस हैं, न्यू जो फीस है उसके बारे में बताता हूँ, ठीक है। वैसे तो फीस ऑफलाइन जो फीस है ऑनलाइन कोई नहीं बताता, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ ताकि मैं आप क्यों बच्चों को धोखे में रखें कि पहले आप सब कुछ ऑनलाइन मोड पे वीडियो फॉर्मेट में मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, ताकि कल के दिन कोई भी कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। और सबसे अहम मुद्दा बच्चों का यही होता है कि फ़ीस का, ठीक है। तो फीस क्या रहने वाली है, तो देखिए पहले मैं क्लासरूम बैच के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, क्लासरूम बैच की जो टाइमिंग रहेगी वो एक बजे से साढ़े छः बजे तक रहेगी। इतने देर आपको बैठना पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि तैयारी अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो इसका कोई दूसरा सॉल्यूशन नहीं है। आप सोचोगे अरे इतने घंटे कौन बैठेगा, इतने घंटे कौन पढ़ेगा, तो फिर आप पढ़ाई छोड़ सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप आराम से अगले सात आठ साल बाद जब वैकेंसी आएगी, ठीक है, उसके लिए आप तैयारी कर सकते हो, वरना आपको अभी बैठना पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। चलो क्लासेस की जो टाइमिंग रहेगी वो एक बजे से साढ़े छः बजे रहेगी। इसको तोड़ तोड़ के अगर हम बात करें तो एक बजे से तीन, साढ़े तीन बजे तक, ठीक है, आपकी टेक्निकल की क्लास चलेगी। सफिशिएंट होता है, ढाई घंटे की टेक्निकल की क्लास सफिशिएंट होती है, ठीक है, आराम से आपका कवर हो जाएगा, उसकी टेंशन मत लो अगर आप ढाई घंटे भी पढ़ते हो, क्योंकि छः महीने में जब हम दो दो डेढ़ दो घंटे की क्लास हम डेली लेते हैं एस एस सी के बैचेस में, तो छः महीने में हम syllabus पूरा करा देते हैं जब हम डेढ़ दो घंटे की लेते हैं, ठीक है। अभी तो हम ढाई घंटे की क्लास ले रहे हैं तो आराम से आपका कंप्लीट syllabus हो जाता है, ठीक है।
उसमें भी छः महीने में हम शनिवार इतवार की छुट्टी मार देते हैं। तो कोई नामुमकिन सा टास्क नहीं है। नामुमकिन नामुमकिन सा जो टास्क है ना, वो कौन सा होता है? वो ये जो साढ़े तीन से साढ़े चार बजे का एक घंटा आप देख रहे हो, ये सबसे ज़्यादा नामुमकिन सा टास्क होता है किसी भी स्टूडेंट के लिए जो पढ़ाई कर रहा है, क्योंकि वो डेली पचास क्वेश्चन लगा ही नहीं सकता, लगाता ही नहीं है, उसका मन ही नहीं करता, ठीक है, मन ही नहीं करता पचास क्वेश्चन डेली सॉल्व करने का। आप जिस पेपर में बैठ रहे हो उसमें आपको एक दिन में 360 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। 360 क्वेश्चन का मतलब क्या होता है? 180 एक में है, 180 एक में है, तो 360 क्वेश्चन आपको एक दिन में कवर करने हैं। सोचो, तो 360 क्वेश्चन आपको एक दिन में सॉल्व करने पेपर के दिन, और आप 50 क्वेश्चन भी नहीं लगा पाते। और ये मैंने पुराने बैचेस में देखा है, तो इसलिए मैंने अब क्या किया है, अब क्लासरूम में ही, क्लासरूम में ही सब बच्चों के साथ जो बाहर अदर इंस्टीट्यूट से भी आएंगे, ठीक है, उनके साथ ही आप वो 50 क्वेश्चन का टेस्ट दे रहे होंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये बहुत सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हमारी क्लासेस का, हमारी कोचिंग का यही रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि डेली 50 क्वेश्चन होंगे और वो आपके जो, हाँ, जो ऑनलाइन में है उन्हें पीडीएफ मिलेगी, उन्हें तो हम प्रिंट आउट नहीं दे सकते, उनको पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। और जो हमारे इंस्टीट्यूट के नहीं है और ऑनलाइन जुड़ना चाहते हैं तो वो भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। एक व्हाट्सएप ग्रुप में उनको ऐड कर देंगे और वहाँ पर पीडीएफ डाल देंगे, आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकाल के उसे सॉल्व करना, क्योंकि और ओएमआर शीट भी देंगे आपको, ठीक है, ओएमआर शीट भी देंगे, ठीक है, जिससे आपको थोड़ी हेल्प मिल जाए कि कैसे कम, मतलब कैसे आप टाइम मैनेजमेंट करें, ठीक है। ओएमआर तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी के साथ आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। नेक्स्ट आते हैं साढ़े चार से साढ़े पाँच बजे तक, तो यहाँ पर हिंदी चलने वाला है और साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे तक यहाँ पर इंग्लिश चलने वाला है। टेस्ट सीरीज में टॉपिक्स क्या-क्या रहने वाले हैं, तो देखिए जब आप बैचेस ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आपको टॉपिक और डेट मेंशन कर दी जाएंगी कि इस डेट को ये टॉपिक चलेगा, ठीक है, इस डेट को ये टॉपिक का टेस्ट होगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये सब फिक्स है, ठीक है, पूरा जो प्लान है वो फिक्स है और वो जो प्रोटोकॉल है वही उसी पे चलना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम एक भी दिन कुछ गड़बड़ करते हैं तो हम आपके जो उद्देश्य है उससे भटक जाएंगे, ठीक है। तो जो, जो जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उतनी मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी। अच्छा, फीस के बारे में बात करते हैं तो देखिए फीस जो है, फीस आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि फीस में हल्के से हमने चेंजेस किए हैं। अगर आपको याद होगा लास्ट टाइम हमारी जो फीस थी वो बाईस सौ रुपये थी टेक्निकल नॉन टेक्निकल की ऑनलाइन में, लेकिन इस बार हमने जो ऑनलाइन है वो नाइनटीन हंड्रेड करी है, ठीक है। नाइनटीन हंड्रेड जिसमें आपका टेक्निकल भी होगा, नॉन टेक्निकल भी होगा और टेस्ट की पीडीएफ भी होंगी, जो मैं आपको डेली बोल रहा हूँ, ठीक है, टेस्ट की पीडीएफ भी होंगी, क्लियर। और वैलिडिटी भी जो एप्लीकेशन में मिलेगी वो एक साल की मिलेगी।
ठीक है, थोड़ा ऑफलाइन का सिस्टम अलग है। देखिए ऑफलाइन में सबसे बड़ा डिसएडवांटेज, ऑफलाइन में सबसे बड़ी जो कमी है हमारे पास वो ये है कि हमने बच्चों की स्ट्रेंथ फिक्स करी हुई है, ठीक है, कि इससे ज़्यादा बच्चे नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है, क्वालिटी में फ़र्क आता है। तो 50 सीट्स ही हमारे पास अवेलेबल हैं, 50 ही सीट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी लोग, जितने भी बच्चे फ़ोन कर रहे हैं, ठीक है, वो सीट्स, वो जितने भी डेमो वीडियोस देखने हैं भाई यूट्यूब में जो डले हुए हैं उससे काम चलाओ, ठीक है। अगर क्लासरूम में आपको डेमो वीडियोस देखने हैं तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, कहीं सीट भर गई तो फिर आप वेट ही करते रह जाओगे, ठीक है। ओनली 50 सीट्स हैं। क्लासरूम की जो फीस रहने वाली है मैं आपको बता देता हूँ, वो रहने वाली है 11,000। ये ड्यूरेशन रहेगा आपका 4 सितंबर से लेके 20 दिसंबर तक। और ये फीस आपको कई काफ़ी बच्चों को ये फीस भी ज़्यादा लग रही होगी, मैं जानता हूँ, और काफ़ी बच्चों को ये फीस बहुत कम लग रही होगी क्योंकि बाकी इंस्टीट्यूट्स में 15 से 20 हज़ार के बीच में फ़ीस है। लेकिन हमारे इंस्टीट्यूट में आपकी 4 सितंबर से लेकर 12 दिसंबर तक की जो फीस रहेगी वो रहेगी सिर्फ ग्यारह हज़ार रुपये। इसमें आपका टेक्निकल, नॉन टेक्निकल और टेस्ट सीरीज़, देखो सबसे महंगी जो पड़ती है ना वो टेक्निकल नॉन टेक्निकल नहीं पड़ता सबसे महंगा, सबसे महंगा पड़ता है टेस्ट सीरीज, क्योंकि पेपर और प्रिंटिंग और टाइपिस्ट इन सब की कॉस्ट मिला के बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर हम कंपनसेशन करने को तैयार हैं, ठीक है, क्वालिटी देनी है, हमें रिजल्ट चाहिए तो ये सेक्रीफाइस हमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ग्यारह हज़ार रुपये जो है आपकी वो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल की फ़ीस है, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आप अपनी फ़ीस को पहले ही सबमिट कर देना, ठीक है, कहीं ऐसा ना हो कि बात बात के चक्कर में आपका syllabus भी छूट जाए और आपकी सीट भी छूट जाए, ठीक है। ये है आपका। अच्छा, काफ़ी बच्चे एस एस सी जे ई वाले हैं तो उनको भी मैं बता दूं, उनको ग्यारह हज़ार पे नहीं करने हैं। जो बच्चा हमारे साथ एक साल के लिए जुड़ना चाहता है उसको चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा, यानी कि टोटल फीस कितनी होगी उसकी पंद्रह हज़ार रुपये, उसमें उसका ukpsc plus SSC JE का नॉन टेक भी, मतलब पूरा कंप्लीट जो पैकेज रहेगा 1 ईयर का वो ये रहेगा, ठीक है। और साथ ही साथ इन सभी को, जितने भी बच्चे हमारे साथ ऑफलाइन जुड़ेंगे, इनको ऑनलाइन क्लासेस 1900 वाली वो फ्री मिलेंगी। 1900 वाली जो फीस है वो उनको फ्री मिलेंगी, जिसमें उनको 1 ईयर का एक्सेस मिलता है ऑनलाइन और ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस का, ठीक है। चाहे वो ये वाले बच्चे भी क्यों ना हो, ग्यारह हज़ार वाले बच्चे भी क्यों ना हो, उनको भी एक साल का एक्सेस मिलेगा। भले ही उनका ऑफलाइन जो टाइम है वो दिसंबर तक का ही है, लेकिन ऑनलाइन में उनको एक साल का ही एक्सेस दिया जाता है, ठीक है। तो फ़ायदा ही फ़ायदा है अगर आप ऑफलाइन क्लासेस लेते हैं, क्योंकि फीस उससे बस थोड़ी सी ज़्यादा है, थोड़ी सी ज़्यादा, ठीक है। ऑफलाइन क्लास में लिमिटेड सीट्स होती है ना, इसलिए वहाँ पे फीस आपको थोड़ी सी उससे ज़्यादा मिल रही होगी। अगर मेरे पास डेढ़ सौ, दो सौ बच्चों को बिठाना अगर मुझे होता क्लास में, तो मैं ये फीस ना आपकी 11 से 5000 कर लेता। अगर मेरी क्लास में 200 बच्चों की सीटिंग होती तो मैं इसको 11 के बजाय 5 कर लेता, ठीक है। मैं पाँच पाँच हज़ार रुपये में आपको टेक नॉन टेक सारा टेस्ट सीरीज करा देता, ठीक है। लेकिन जगह की कमी होती है, ठीक है, तो उस वजह से हम वो चीज़ें आपके लिए नहीं कर पाते। कोई बात नहीं, ये फीस भी आपको पूरे उत्तराखंड में सबसे कम हमारे यहाँ ही मिलने वाली है। चलिए, तो आई होप आपको समझ में आ गया हो। अच्छा, जिन बच्चों ने टेस्ट सीरीज़ के बारे में पूछा था कि टेस्ट सीरीज़ का क्या है, तो उनको भी मैं बता देता हूँ। टेस्ट सीरीज़ भी आपकी, जिन बच्चों ने कोर्स पूरा कर लिया है वो कैसे पढ़ेंगे, तो वो पढ़ेंगे ऐसे, ठीक है। टॉपिक वाइज टेस्ट चल रहे हैं, साढ़े तीन से साढ़े चार डेली अटेंड करो। 45 मिनट का टेस्ट होता है, 15 मिनट में उसका रिजल्ट अनाउंस होता है, एक घंटे के भीतर भीतर हमारा वो पूरा क्लास खत्म हो जाता है, ठीक है। एक घंटे का पूरा टाइमिंग टेस्ट का नहीं है, मतलब एक घंटे के अंदर आपका टेस्ट 50 क्वेश्चन का टेस्ट भी आपको देना पड़ेगा। आपकी जो टाइमिंग रहेगी वो 40 मिनट, सॉरी 45 मिनट रहेगी टेस्ट की, ठीक है। 45 मिनट आपकी टाइमिंग रहेगी टेस्ट की और 15 मिनट में हम वो कॉपीज चेक करेंगे और उसी टाइम वहीं पर आपको आंसर्स बता देंगे, आपके नंबर मार्क्स भी बता देंगे, ठीक है। और जो ukpsc पैटर्न पे आधारित जो टेस्ट सीरीज होती है उसका क्या, वो भी है, ठीक है, जिसमें आपके चार टेस्ट होते हैं, हिंदी, इंग्लिश, सिविल, सिविल, ठीक है। सिविल में 180 क्वेश्चन होते हैं और हिंदी इंग्लिश में 100 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। इस टेस्ट सीरीज तो ये जो हमारे ग्यारह हज़ार वाला पैकेज है उसमें इंक्लूड है, ठीक है। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस बिल्कुल भी नहीं देने हैं, ठीक है। जिनको सिर्फ इस टेस्ट सीरीज से जुड़ना होगा, इन दोनों से कभी इस जो इससे जुड़ना चाहता है इससे भी जुड़ सकता है, जो इससे जुड़ना चाहता है वो इससे भी जुड़ सकता है, ठीक है। तो ये आपकी टेस्ट सीरीज का हो गया, ये तो डेली वाली हो गई, ठीक है, और ये वीकली वाली हो गई। जो दोनों से जुड़ना चाहता है वो भी आप बता देना, ठीक है। तो फीस आपको अभी इसकी वैसे डिसाइड तो नहीं हुई है, ठीक है, फिर मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि अगर कोई सेपरेट जुड़ता है, क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे पेपर कॉस्ट होगी वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ मैंने आपको बताया कि सबसे महंगा जो पोर्शन रहता है वो टेस्ट सीरीज़ का होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें टीचर का सैलरी भी होता है, टाइपिस्ट का सैलरी भी होता है, और जो प्रिंटिंग कॉस्ट होती है वो उसका भी सैलरी होता है, ठीक है। तो इसलिए वो सबसे ज़्यादा कॉस्टली आपको पड़ता है, तो इसलिए इसका फीस मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, कुछ दिनों में डिस्कस करके। वैसे जो फीस इसकी डिसाइड है वो अभी हम फिक्स डिसाइड कर चुके हैं, लेकिन आने वाले समय में जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आपको क्लियरली बता दूंगा, ठीक है। हाँ, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो भी बच्चे ऑनलाइन जुड़ेंगे उनको भी फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। ऑनलाइन वाले बच्चों को भी फॉर्म भरना पड़ेगा टेस्ट सीरीज से अगर जुड़ना है, चाहे वो आप कहीं से भी हो, ठीक है।
तो ये था हमारा पूरा जो प्लान है। साथ ही साथ और भी प्लानिंग मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे हर महीने हम कौन-कौन से सब्जेक्ट और टेस्ट सीरीज कवर कर लेंगे, ठीक है। टेस्ट सीरीज के बारे में भी मैं आपको बता दूंगा कि कितने टाइम में आपका टेस्ट सीरीज वाला जो पोर्शन है उससे syllabus के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाएगा। ukpsc पैटर्न की टेस्ट सीरीज उसमें भी वो भी आपकी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो लगभग आपका दिसंबर तक का जो समय है, अगर आप वो हमारे साथ कवर करते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से मतलब कंप्लीटली तैयार हो जाओगे आप, ठीक है। चलिए, तो 4 सितंबर से आपका बैच शुरू है और जल्द से जल्द आप इससे जुड़िए, ठीक है। लिमिटेड सीट्स होती हैं तो जल्द से जल्द जुड़िए ताकि बाद में आपको पछतावा ना करना पड़े। क्लासेस बाइलिंगुअल चलती हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में चलती हैं, नोट्स भी दोनों में मिलते हैं और टेस्ट सीरीज भी दोनों लैंग्वेज में मिलती हैं, ठीक है। तो टेंशन वाली कोई बात है नहीं। चलिए, आप सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम नेक्स्ट वीडियोज़ में मिलेंगे जहाँ पर कोई और टॉपिक होगा, ठीक है, जिससे आप, आज तो मैंने आपको पैटर्न बताया, ठीक है, और कौन-कौन से कोई सब्जेक्ट्स आपके इंपॉर्टेंट नहीं थे वो भी आपको बता दिया। सीपीएम पार्टी के बारे में बता दिया कि वो भी अब एंट्री मार चुका है, वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियोज़ में हम कुछ और नया लेके आएंगे। Thank you so much.